नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपने ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर सी मील हथेली हमारे सामने है और आप देख रहे हैं हथेली का जो आकार है वो पूरी तरह से आयताकार है। देखिएगा, जब भी हथेली का आकार इस प्रकार से होता है तो ऐसे लोगों का जो करियर होता है उसमें बोलने से या मस्तिष्क कार्य करने से ज़्यादा काम चलता है, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत कम होती है। ये प्रैक्टिकल रूप में आप देखिएगा। और दूसरी बात है, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं एनालिटिकल स्वभाव वाले होते हैं, दार्शनिक किस्म के ऐसे व्यक्ति होते हैं, दार्शनिक विचारधारा के व्यक्ति। ज़्यादातर मामले में इनकी जो सोच रहती है वो सकारात्मक रहती है, पॉजिटिव सोच वाले होते हैं। ये आपकी हथेली की खासियत यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरी बात अगर हम देखें, हथेली की जो रंगत है बहुत खूबसूरत है, बहुत सुंदर है। परिस्थिति चाहे कैसी भी हो, अनुकूल हो या प्रतिकूल हो, जीवन में छोटी से छोटी चीज़ों का लुत्फ उठाने वाला व्यक्तित्व है, छोटी से छोटी चीज़ों का आनंद लेने वाला व्यक्तित्व है, उनमें खुशियां ढूंढने वाला व्यक्तित्व है और जीवन का पूरा लुत्फ लेने वाला व्यक्तित्व है। ऐसे लोग बड़े सौभाग्यशाली होते हैं। इस प्रकार की हथेली आपकी यहाँ पे सुंदर रूप में दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, आपका अंगूठा हल्का सा पीछे की तरफ झुक रखा है और शुक्र का जो पर्वत है वो उभार लिए हुए है, पुष्ट और सुंदर अवस्था में है। शुक्र प्रधान व्यक्तित्व ऐसे लोगों का रहता है, आपका भी है और ता उम्र रहेगा। क्या है इसमें? अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहने वाली है। दूसरी बात है, नई चीज़ों के प्रति रुझान, नए फैशन के प्रति, जो मार्केट में नई प्रकार की चीज़ें आ रखी हैं उनके प्रति रुझान और एक लग्जरी जीवन के प्रति आकर्षण ज़्यादा रहेगा और उसके लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी रहेगा। और कहीं ना कहीं जीवन के एक समय पर निश्चित रूप से जो है जीवन में इस और आप बढ़ेंगे भी, सफलता भी मिलनी शुरू हो जाएगी। ये आपका जो है शुक्र प्रधान व्यक्तित्व बता रहा है। दूसरी बात देखें, अंगूठा मुड़ा हुआ है, ऐसे व्यक्ति दोस्त ने चुटकी बजाते ही बना लेते हैं, व्यवहारिक होते हैं। और ये आपका अंगूठा और आपका शुक्र का पर्वत यहाँ पे बताता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिएगा, ये प्रथम पौरवा है, यहाँ से ये इस प्रकार से एकदम स्मूथ है और यहाँ पे अगर अंगूठी पूरी नहीं दिख रही है, लेकिन मगर आप देखेंगे सकरा पीछे दिखाई दे रहा है। काम के प्रति जिद्द है, इच्छा शक्तियां भी अच्छी दिखाई दे रही हैं। अब आप देखेंगे तो ये दूसरा पोरवा ज़्यादा लंबा है पहले पोरवे से, थोड़ा हो तो कोई बात नहीं, लेकिन कुछ ज़्यादा लंबा है। तर्क की शक्ति बहुत अच्छी है, अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रखने में माहिरता हासिल है और किसी भी प्रकार का तर्क देना हो उस तर्क में विजयी होंगे, ये ज़्यादा आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत उच्च कोटि की है, ठीक है ना, और दूसरों को मनाने में भी कहीं ना कहीं जो है माहिरता हासिल है, लेकिन एक कमी भी है और इसके प्रति सावधान रहना जीवन में। जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं करना है, जल्दबाजी में लिया गया निर्णय नुकसानदेह साबित होगा, तो इसलिए जल्दबाजी से बचना है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखेंगे। बाकी यहाँ पे ये चीज़ें ठीक हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिएगा, एक दो चीज़ें बहुत अच्छी हैं, फिर मैं हथेली का विश्लेषण करता हूँ आपको। यहाँ पे तो ये चीज़ देखिएगा, ये है बुद्ध का पर्वत, मरकरी का माउंट है, ये बहुत पुष्ट और सुंदर अवस्था में है, सुंदर अवस्था में है, पुष्ट अवस्था में है। ऐसा व्यक्ति हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला होता है और आप भी हैं, हर तरह की परिस्थितियों को कहीं ना कहीं भली भांति समझते हैं और योजना बनाकर चलते हैं और इसका लाभ प्राप्त करते हैं। एक खूबी है आपके अंदर बुद्ध के कारण। जो भी कार्य आप प्रारंभ करते हैं अधूरा में नहीं छोड़ते हैं, उसे पूरा अवश्य करते हैं और यही चीज आपको दूसरों से अलग बनाती है। यहाँ पे बुद्ध का पर्वत देखें, सुंदर और पुष्ट है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहती है। अगर बुद्ध आपका अच्छा है तो वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहती है। ऐसे लोगों की शहद सी मीठी वाणी, दूसरों को अपनी तरफ आकर्षित करने वाली वाणी, माने बात ऐसे करेंगे, अपने को व्यक्त करने की क्षमता बहुत अच्छी है आपके अंदर और ये सुंदर भी है।
जितना ये सुंदर रहता है व्यक्ति का चेहरा उतना ही सुंदर रहती है और व्यक्ति की पर्सनालिटी भी उतनी ही अच्छी रहती है, दूसरे को अपनी तरफ खींचने वाला व्यक्तित्व ये आपके अंदर कहीं ना कहीं है। आप मानो या ना मानो, लेकिन बुद्ध ये कह रहा है। दूसरी बात है, मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता हासिल है। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और देखिएगा, जिस भी व्यक्ति का बुद्ध का पर्वत इस प्रकार से है ना, ऐसे लोग व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता प्राप्त करते हैं। अगर बुद्ध का पर्वत इस प्रकार के सुंदर हो, लालिमा लिए हुए हो और लचीला भी हो, इसको दबाएंगे ना तो ये लचीला है। तो ठीक समय की ऐसे लोगों की तलाश रहती है और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में दक्षता हासिल होती है और ये गुण आपके अंदर है। और बुद्ध के कारण दो गुण और हैं विशेष प्रकार के, क्या हैं देखिए, और आगे मजबूत होंगे। यहाँ पे एक रेखा जो स्पष्ट है, बाकी तो और भी यहाँ पर टूटी फूटी है। दो रेखा, तीन रेखा, चार रेखा और पांच रेखा अभी स्पष्ट आएंगे। ये रेखा ज़्यादातर आपके जीवन के छियालीसवें वर्ष से, 46 ईयर से बहुत बड़ा फायदा देंगे। खड़ी रेखाएं बुद्ध पर्वत पे बताती हैं कि व्यक्ति के अंदर सेवा भाव है, व्यक्ति के अंदर जो व्यापारिक गुण हैं वो बहुत अच्छे हैं और ऐसा व्यक्ति दो चार भाषाओं का ज्ञाता भी होता है हंड्रेड परसेंट। और जीवन के बुढ़ापे काल तक अपने हाथ का पैसा रहेगा अपने पास, मानी बुढ़ापे में भी जो है संघर्ष की स्थिति नहीं रहेगी धन के मामले में, चाहे किसी ने कुछ बताया हो, लेकिन बुद्ध आपको दे रहा है ये चीज। अब यहाँ पे पांच रेखाएं, बहुत देखना आप, बहुत कम हथेली में स्पष्ट रूप में बुद्ध पर्वत पे पांच खड़ी रेखाएं मिलेंगी आपको, मिलेंगी लेकिन स्पेशल हाथों में मिलेगी। क्या बताती हैं कि व्यक्ति उच्च कोटि का बुद्धिमान है, आत्मज्ञानी है, ज्ञानवान है, ठीक है ना, और अपने जीवन काल में परिवार समाज से हटकर करने की व्यक्ति के अंदर काबिलियत है और कहीं ना कहीं इस प्रकार की चीजें व्यक्ति जो है करने की सोच रहा है, जिसके चलते इन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी याद रखा जाए।
अब देखेंगे, देखिएगा, एक स्पष्ट तरीके से देखिएगा, ऐसे लोग वैज्ञानिक होते हैं, अनुसंधानात्मक कार्य करने वाले होते हैं, यानी कि खोजी प्रवृत्ति वाले ऐसे लोग होते हैं। और कहीं ना कहीं ये गुण आपके अंदर है। किसके कारण? बुध के कारण। बुध गणित को दिखाता है, बुध विज्ञान को दिखाता है, बुध व्यापार को दिखाता है, बुध आपके भौतिक सुख सुविधाओं को दिखाता है, बुध आपकी त्वचा का मालिक होता, पैकेजिंग का मालिक, आपकी त्वचा को दिखाता है। शुक्र आपकी पर्सनैलिटी को दिखाता है, ठीक है ना। जितने भी वैज्ञानिक या इससे संबंधित लोग होते हैं ना, उनकी हथेली में ये रेखाएँ सहज रूप से देखी जाती हैं और आपकी हथेली में है, बहुत सुंदर और अच्छी अवस्था में है। अब देखिएगा, ये तो है, इसकी उंगली देखें आप, सीधी खड़ी है, एकदम सीधी है, किसी उंगली की तरफ झुकी हुई नहीं है। और जो सूर्य की उंगली है इसके कहीं ना कहीं पहले पूर्व तक पहुँच रही है, टच कर रही है इसको। ये और भी सुंदर होता है, अत्यंत श्रेष्ठ इसे कहा जाता है। अब आप प्रैक्टिकल रूप में देखिएगा ऐसे लोगों को, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, प्रैक्टिकल रूप में देखिएगा। ऐसा व्यक्ति आपको व्यापारी वर्ग का व्यक्ति मिलेगा, चाहे वो बहुत छोटा व्यापारी हो, भले ही बाद में वो अपने स्थान में आ जाएगा, या मंझला हो या बहुत उच्च किस्म का व्यापारी हो, ऐसा व्यक्ति आपको व्यापारी वर्ग का व्यक्ति मिलेगा। अगर ऐसा व्यक्ति नौकरी भी कर रहा हो ना, यकीन मानिएगा, चाहे वो प्राइवेट नौकरी करे चाहे सरकारी नौकरी करे, ऐसे व्यक्ति कहीं ना कहीं अधिकारी के पद पे रहता है और अपनी जीवन काल में उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। समय आने पे बड़ी श्रेष्ठता और सफलता को हासिल करता है। क्यों करता है? दो तीन कारण है। एक तो व्यक्ति के अंदर व्यापार की क्षमता होती है। अब व्यापार का मतलब है वो होता है कम्युनिकेशन स्किल्स, उच्च कोटि की होती है। वाणी की शक्ति दूसरे को आकर्षण करने वाली होती है और अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रखता है। अपनी बात को लॉजिकल तरीके से दूसरों को समझाने में माहिरता हासिल होती है। योजनाबद्ध तरीके से ऐसा व्यक्ति कार्य करता है और जिसके पास योजना होती है ना, वो जीवन में भाग्य के भरोसे नहीं रहता है, योजना के अनुसार कार्य करता है। जो योजना के अनुसार कार्य करता है वो सफल होता है, खूबी है। दूसरी बात है, ऐसा जो भी जातक होता है या जातिकाएँ होती है, महिला या पुरुष कोई भी हो, अपने बलबूते पर कुछ करने वाले होते हैं। और यही एक सर्वश्रेष्ठतम गुण है कि जो आप में सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है। अब दूसरी बात देखिएगा, जब ये उंगली अपने स्थान में इस प्रकार से लंबवत खड़ी होती है ना, सीधी जैसे आपकी है, तो ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता ही है, कुछ ऐसा करने की फितरत में रहता है जिन अच्छे कार्यों के लिए लोग उन्हें सदैव याद रखें। और ये आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है, ये भी बहुत सुंदर है। अब दूसरी चीज इसमें देखिएगा, उसके बाद पूरा विश्लेषण दूंगा मैं, लेकिन कुछ खास खास चीजें पहले देखिएगा। यहाँ पे अगर देखेंगे आप, एक ये उच्च मंगल है, मंगल दो होते हैं हथेली में, ये हिस्सा निम्न मंगल का होता है और ये हिस्सा उच्च मंगल का होता है। ठीक, अब देखिएगा मंगल की बड़ी भूमिका होती है हमारी हथेली में। यहाँ से एक रेखा उदयमान स्थिति में है और इस प्रकार से जाएगी, ये बन रही है, अभी बनी नहीं, साढ़े तीन साल में ये डेवलप हो जाएगी और अपना फल देगी। वैसे आंशिक रूप से दे भी रही हो, लेकिन अपना फल देगी। ये है कुबेर रेखा, पूर्व पुण्य रेखा। अब देखिएगा ये किसका भाग है, मंगल। मंगल क्या है, एनर्जी का कारण, कारक है ना। ये क्या है, सूर्य। सूर्य क्या है, एनर्जी का कारक, ऊर्जा का कारक है दोनों। ये ग्रहों में सेनापति है, ये ग्रहों में राजा है, प्राण है। बिना सूर्य का जीवन नहीं है और बिना मंगल का पुरुषार्थ नहीं है, पराक्रम नहीं है, आत्मविश्वास नहीं है, ऊर्जा नहीं है शरीर की। अब दोनों से एक रेखा जारी है। ये रेखा बताती जैसे पुष्ट और सुंदर होती जाएगी वैसे वैसे व्यक्ति के अंदर ऐसी काबिलियत आ जाएगी कि व्यक्ति विदेशों से भी अच्छा खासा धन कमाएगा, बहुत अच्छा खासा धन कमाएगा। और ये स्थिति बनेगी छियालीसवें के बाद से, ये मंगल वाली और सूर्य वाली स्थिति बनेगी छियालीस के बाद से। बहुत बड़ी मात्रा में विदेशों से भी अच्छा खासा धन आएगा। अब इससे पहले क्या नहीं आएगा, आएगा, लेकिन जो एक्चुअल धन आना है बड़े रूप में, वो इस रेखा के पुष्ट और सुंदर होने पे है। अब एक चीज और है, इसको भी देखेगा जरा। यहां पे देखेंगे ये आपका क्या है, निम्न मंगल मैंने बोला है। यहां से एक रेखा जारी है, इसको कहते हैं मंगल की रेखा। आपकी हथेली में है, बहुत सुंदर रेखा है। अभी बहुत सारा जाल इसको काट रहा है। पहले ये रेखा अच्छी थी, इसने बहुत अच्छा फायदा दिया है। अब इसमें बीच में थोड़ा जाल काटने बैठ गया है, मतलब ये जो फल देना चाहती है उसको ये रेखाएं डिस्टर्ब कर रहे हैं, उसके फल को जो है अपने कब्जे में कर रहे हैं, आपको नहीं देने दे रहे हैं। क्या करना है इसके लिए उपाय मैं आपके व्हाट्सअप नंबर पर विधिवत तरीके से ऑडियो के माध्यम से या लिख करके आपको भेज दूंगा। प्रॉपर तरीके से करना, बहुत अच्छा फल मिलेगा, गजब का फल मिलेगा। रेखा है, ये एक तो बता रही है कि आपके जो एलिमेंट हैं, आपके जो पंच तत्व हैं, उनके अनुसार आपके जो इष्ट देव हैं वो हनुमान जी हैं, भूमिपुत्र, भगवान शंकर के ग्यारहवें रुद्र रूप। ये रेखा अच्छी होगी, आप देखेंगे आपके जो बहुत सुंदर और अच्छे काम बनेंगे वो मंगलवार को बन जाएँगे, क्योंकि मंगल क्या है आपकी उसमें अच्छे भाव में है। दूसरी बात है, ये रेखा है दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। जब ये स्पष्ट और सुंदर हो जाएगी तो दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है, इस बात की ओर ये संकेत कर रही है। जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर है, इसका भी अनुभव होने लगेगा। दूसरी, ये रेखा स्पष्ट रूप में है, सुंदर रूप में है, ये इंगित कर रही है आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, प्रतिभा के धनी है, तीव्र बुद्धि के मालिक हैं, सोचने और समझने की शक्ति हनुमान जी की कृपा से। हनुमान जी बराबर बुद्धिमान न कोई हुआ है और न कभी होगा कोई। हनुमान जी बराबर कोई ज्योतिष में अग्रणी हुआ है न होगा। हनुमान जी बराबर आत्मसमर्पण करने वाला और हनुमान जी के बराबर पराक्रम और बुद्धिमान कोई नहीं हुआ है और आपके इष्ट देव हैं, ठीक है। इसलिए आप में अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि के धनी है, सोचने समझने की शक्ति विशेष रूप, रूप में ईश्वर ने नेचुरल तरीके से प्रदत्त की है। और ऐसा भी आपका व्यक्तित्व है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आने वाले समय में आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है, ये रेखा बता रही है। अब ये क्या है, एक मिनट सोचिए। ये है आपकी जो जीवन रेखा जारी है ना, इसकी सहयोगी रेखा भी है। इस रेखा को अच्छा माना जाता है, ये धन रेखा भी है। निश्चित तौर पे जब आपकी करियर और धन की रेखा सुंदर स्पष्ट हो जाएगी, फलत्व स्थिति में आ जाएगी, ये रेखा आपको जमीन जायदाद से धन देगी। नाव या बोट का कोई काम होगा तो उससे भी अच्छा खासा धन मिलेगा। दूसरी बात है, अभी सूर्य प्रॉपर ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है, लेकिन जब ये भी ऊर्जा प्रोवाइड करने बैठ जाएगा, अगर लकड़ी का कोई काम करेंगे, चाहे फर्नीचर का है, चाहे लकड़ी का कोई भी काम है, बड़ा लाभ मिलेगा। कागज का कोई उद्योग होगा तो निश्चित रूप से बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और जैसे ही आपकी करियर और धन की रेखा स्पष्ट और सुंदर हो जाएगी, करियर का मामला हो, धन का मामला हो, इसमें स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी। अस्थायित्व बहुत बड़े रूप में आना शुरू हो जाएगा, अस्थायित्व आ जाएगा, 99.9% अस्थायित्व रहेगा। अब मैं इसको छियालीसवें वर्ष से क्यों कह रहा हूँ, इसकी टाइमिंग कैसे निकाली जाती है। भाग्य रेखा अलग अलग स्थानों से शनि पर्वत पे जाती है और जिस स्थान से जाती है उसके अनुसार उम्र निकाली जाती है हस्तरेखा शास्त्र में। जब ये रेखा चंद्रमा से प्रभावित होकर शनि पर जाती है तो ये थोड़ा सा संघर्ष देती है, उतार चढ़ाव देती है, तब जाके ज़्यादातर मामले में बयालीस से पैंतालीसवें वर्ष के बीच में कहीं चैन मिलता है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास ये भाग्योदय कराती है। लेकिन जब ये भाग्योदय कराती है तो व्यक्ति के पास प्रत्येक दिन धन आता है। अब कितना आता है इसको समझिएगा। अपने मस्तिष्क शक्ति, अपनी योग्यता के अनुसार ऐसा व्यक्ति प्रत्येक दिन धन कमाता है। ऐसे लोगों को वाहन का सुख हंड्रेड परसेंट होता ही होता है अगर वो चाहे तो। अपने घर का सुख मिलता है, मानी अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर को खरीदता है ऐसा व्यक्ति। अपने व्यापार का सुख मिलता है, अगर ऐसा व्यक्ति नौकरी भी कर रहा हो ना, तो इस रेखा के फलित होने पे उस व्यक्ति को व्यापार का सुख मिलता है, चाहे रिटायरमेंट होने के बाद मिले, लेकिन व्यापार करता है ऐसा व्यक्ति। लक्ष्मी की बहुत अच्छी कृपा होती है। व्यापारे वसति लक्ष्मी, व्यापार में हमेशा लक्ष्मी का वास होता है और ये भाग्य रेखा देती है। चंद्रमा मन का कारक है, सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। शनि हमारे कर्मों को देखता है। भगवान शंकर हैं जो इनके शिष्य हैं, शुक्र और शनि। और शनि क्या है? आपका वायु तत्व का मालिक है। वायु थोड़ा भी कुपित हो जाती है ना, कई प्रकार के रोग लग जाते हैं। अगर रोग न लगे तो जीवन कहीं न कहीं अस्त व्यस्त होता है। या तो व्यक्ति बहुत भाग्यवादी हो जाता है या एकदम कर्मठ हो जाता है, उसको अध्यात्म में कोई रुचि नहीं रखते हैं। लेकिन हर प्रकार के कर्मों को आपका जो है शनि देखता है। अब यहाँ पे देखें, इतनी अच्छी लकीरें भी यहाँ पे हैं, बहुत सुंदर व्यक्तित्व भी है और भी बहुत अच्छा है। लेकिन अभी हम जाएंगे एक ग्रह पे, दो ग्रहों पे जो थोड़ा सा जो है अनबैलेंस है। ठीक है, पहले मंगल की बात कर लें, मंगल पे ही रहते हैं। देखिएगा यहाँ पे ये वाला हिस्सा निम्न मंगल रेखाओं से पटा पड़ा है, कुछ न कुछ प्रभाव देता है।
और ये जब तक रहता है, मन के अंदर हल्का कन्फ्यूज़न, दुविधा या उलझन बनी रहती है और कभी-कभी निर्णय लेने की क्षमता में असर डालता है ये। दूसरी बात, भूमि संबंधी है, लकड़ी संबंधी है या और भी कुछ है, दो चार चीज़ें हैं, उनमें उन के कार्यों में बीच-बीच में अड़चन आ जाती है। तो मंगल को ठीक करना है। वैसे पुष्ट और सुंदर है तो अच्छा फल देगा। यहाँ पे उच्च मंगल आपका पुष्ट और सुंदर है, पराक्रम बहुत अच्छा रहने वाला है, चाहे परिस्थिति कैसी भी रहे, समस्याएँ भी हो तो भी निश्चित तौर पे पराक्रम बहुत अच्छा रहने वाला है, एनर्जेटिक स्वभाव रहने वाला है। इस बात की ओर जो है ये इशारा कर रहा है। दूसरी बात, जीवन में कितनी भी परेशानी आए, समस्याएँ आए, अपने आप को हार नहीं मानेंगे। लगातार रहने की, लगे रहने की प्रवृत्ति है, जूझते रहने की प्रवृत्ति है आपकी। और दोनों मंगल बता रहे हैं कि आपका जो नेचर है वो भी बड़ा अलबेला है, दूसरों की सेवा करने के लिए तत्परता है, दूसरों के साथ खड़े होने वाले लोगों में से एक है। चाहे कैसी भी परिस्थिति रहे, अपनी बात को छुपा लेंगे, अपने दर्द को छुपा लेंगे, लेकिन सबसे पहले दूसरे के साथ खड़े रहेंगे, दूसरों की मदद करने वालों में सबसे आगे रहेंगे। हाँ, एक बात तो है कि कैसी भी परिस्थिति रहे, कैसा भी समय रहे, लेकिन अपने कामों में लगे रहेंगे बड़ी मुस्तैदी से और इसका फायदा भी उठाएँगे। ये आपका मंगल है, इष्ट देव है ना आपका, तो बहुत सारी चीजें दे रहा है आपको, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, ये आपकी गुरु की उंगली है, इसको हम इंडेक्स की फिंगर कहते हैं या तर्जनी की उंगली कहते हैं। ये पूरी तरह से झुक रखी है और मिडिल फिंगर की तरफ, शनि की उंगली की तरफ। इसका झुकाव क्या बता रहा है? धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर है। अपने आराध्य के प्रति, अपने इष्ट के प्रति पूर्ण समर्पण है, श्रद्धा है और निष्ठा है। चाहे परिस्थिति कैसी भी हो, लेकिन विश्वास बना हुआ रहेगा, श्रद्धा अटूट रहेगी। और एक दयावान व्यक्तित्व भी आपका है, ठीक है ना। क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, आपको नहीं छू पाएगा जीवन में। और इसका कहीं ना कहीं प्रभाव आपके परिवार पे भी पड़ेगा, क्योंकि डीएनए तो एक ही होता है ना, ब्लड तो एक ही होता है ना, तो इसका प्रभाव कहीं ना कहीं आपके वंश में भी पड़ता रहेगा और आपके अंदर ये गुरु की भावना जीवन पर्यंत रहेगी। देव गुरु बृहस्पति के जो है सुंदर गुण यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए वर्तमान में ये कुछ समय तक के लिए है, देव गुरु बृहस्पति हैं, ये जुपिटर का माउंट है ये, और ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। पूरी तरह से शनि की तरफ भाग रहे हैं। कहीं ना कहीं परिवार को लेके कुछ चिंताएँ कुछ समय तक मन के अंदर रहेगी, ये इस चीज को बता रहा है। और दूसरी बात है, अगर ये रेखा भी स्पष्ट मात्रा में हृदय रेखा से मिल जाए और बृहस्पति का पर्वत ऐसा ही रहे तो थोड़ा दाम्पत्य जीवन का ध्यान रखना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसको भोगने में दिक्कतें आती हैं, चाहे परिस्थिति कोई भी हो, वजह कोई भी हो, तो थोड़ा सा जो है ध्यान रखना है। दूसरी बात, जब बृहस्पति इस प्रकार से हो और यहाँ पे लगातार रेखाएँ काटने बैठ जाए स्पष्ट रूप में, तो परिवार को लेके कुछ समस्याएँ आती हैं, व्यक्ति को समस्याओं से जूझना पड़ता है। तो बृहस्पति का या तो उपाय करें, ठीक है ना, या तो इस चीजों के प्रति सावधान रहें। और ये ढैया में बैठते हैं, कहीं ना कहीं ढाई वर्षों तक अपना प्रभाव देते हैं, या तो परिवार के प्रति कहीं ना कहीं चिंता का भाव बना रहेगा, या छोटी मोटी पारिवारिक समस्याएँ पैदा हो सकती हैं, इस और ये इशारा कर रहा है, लेकिन बहुत बड़ा कुछ नहीं है, चिंता की बहुत बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे देखें इस तरह से ये रेखा बनती हुई और यहाँ पे जा रही है, अभी पुष्ट नहीं हुआ, सुंदर नहीं हुआ, लेकिन मछली का चिन्ह है, इससे बड़ा श्रेष्ठ कोई नहीं है। बृहस्पति के पुष्ट और सुंदर होने पे, केंद्र में आने पे, व्यक्ति के स्वयं के ज्ञान और बुद्धि के बल पर दुनिया में राज करेगा, ये बता रहा है ये। और धन के मामले में मन चाहा धन व्यक्ति के पास आएगा, लेकिन ये तब होगा जब बृहस्पति सुंदर होगा और सूर्य पुष्ट होगा, ये तब होगा। और उपाय मैं दे दूँगा। अब देखिएगा, सूर्य की ही बात कर लेते फिर और चीज पे जाते। ये रिंग फिंगर है आपकी, और यहाँ पे ये आपकी जो है सूर्य का पर्वत है। सूर्य में अच्छी खासी रेखाएँ हैं, अच्छी बात है, यश की प्राप्ति होगी, लेकिन कई बार बहु विचार भी आ जाते हैं, कभी ये भी करना चाहते हैं, कभी वो करना चाहते हैं, और किसी एक चीज़ में सफल होना थोड़ा सा सूर्य के कारण मुश्किल होता है, जब तक सूर्य इस प्रकार का हो। दूसरी बात है, सूर्य जितना ऊर्जा कम प्रोवाइड करता जाएगा उतना आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल कम होंगे, और जब सूर्य के चक्रों के साथ आपके शारीरिक चक्र तालमेल में कम होंगे तो शारीरिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, कहीं ना कहीं इन चीज़ों की चिंता करनी पड़ेगी। ये हमेशा व्यक्ति के साथ नहीं रहेंगे। और फिर व्यक्ति जो प्रयास करता है वो कहीं ना कहीं पूरी रूप से जो है सफल नहीं हो पाता है। व्यक्ति के अंदर जो क्वालिटी होती है, जो योग्यता होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं, पूरी तरह से निखर कर नहीं आती हैं। व्यक्ति जो परिश्रम करता है, जो प्रयास करता है, जो मेहनत करता है, उसका जो पूरा श्रेय है, क्रेडिट है, वो नहीं मिल पाता है। जब सूर्य पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं करता है तो ऐसी स्थिति में क्या हो जाता है, एक सहजता से, सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। तो इसको और ज़्यादा कमज़ोर नहीं होने देना है। क्या करना है, इसके लिए एक प्रॉपर क्रिया आती है, सूर्य क्रिया, वो जरूर करिएगा। अगर आप सूर्य क्रिया करते हैं तो देखेंगे आप धीरे धीरे आपके शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों से परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और इसका असर आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी होने बैठ जाएगी, आपका मानसिक संतुलन एकदम परफेक्ट होने बैठ जाएगा और आपका जीवन बड़ी सहजता से चलने बैठ जाएगा। क्योंकि सूर्य प्राण है, सूर्य ऊर्जा है, सूर्य विस्तार है। और फिर क्या होगा, शारीरिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ रहेंगे। देखिएगा, सूर्य क्रिया का मतलब है अपने भीतरी सूर्य को जागृत करना, क्योंकि आपके अंदर भी एक सूर्य है। आप थोड़ा वैज्ञानिक तरह से सोचिएगा, अगर आपके अंदर सूर्य नहीं होता तो आप अपने शरीर का तापमान क्या कायम रख पाते? नहीं रख पाते। तो एक सूर्य बाहर है, एक सूर्य आपके अंदर है, तभी तो सूर्य का प्लेनेट है ये, और यही बहुत कुछ बताता है। ठीक है, अब देखिएगा, यहाँ पे बीच की उंगली भी देख ली हमने, ठीक है ना। ये क्या बता रही है कि समझदारी से व्यक्ति काम करता है और बहुत ज़्यादा मेहनती है। ये भी पूरी तरह से झुका हुआ इस तरफ, यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा प्रबल रूप में रहेगी। इन दोनों के बीच में गैप दिखाई दे रहा है, ये नेगेटिव है। जब भी सूर्य शनि सब जब भी शनि साढ़े साती में हो, ढैया में हो या बकरी स्थान में हो तो इसका प्रभाव लंबा और गहरा आपके जीवन पर पड़ेगा। ये इस चीज़ को बताता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति और सूर्य की उंगली बराबर है, दोनों मिडिल फिंगर से छोटे हैं। धन और यश की भूख रहेगी, पैसा और सम्मान जीवन के लिए जरूरी है, ये आपकी हथेली बता रही है। और जीवन का मात्र लक्ष्य भी ज़्यादातर यही रहेगा, क्योंकि आप जानते हैं केवल धन होगा सम्मान नहीं होगा तो इस धन का कोई मकसद नहीं है। यदि केवल सम्मान रहेगा और धन नहीं होगा तो वो प्रतिष्ठा, वो सम्मान ज़्यादा दिन तक टिकने वाले नहीं है। इसलिए आपका ज़्यादातर लक्ष्य धन और सम्मान दोनों का पाना रहेगा और दोनों की भूख आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे सभी उंगलियों का झुकाव यहाँ वर्तमान में बृहस्पति की उंगली की तरफ है, झुक रही है सारी। आपके विचारों में स्वतंत्रता है, लीडरशिप की क्वालिटी है। ये आपकी हथेली का झुकाव, उंगलियों का झुकाव यहाँ पे बताता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ चीज़ें अच्छी हैं, कुछ वैसी भी हैं, रहनी चाहिए तभी तो बैलेंस बनता है। यहाँ पे हृदय की रेखा इस तरह से जाती हुई और कहीं ना कहीं तर्जनी उंगली और मिडिल फिंगर के बीच में देख रही है। इस पे देवगुरु बृहस्पति और जो है भाग्य स्थान शनि का प्रभाव पड़ रहा है। दोनों ग्रहों का बलाबल आ रहा है। ये बता रहा है कि आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। आपकी सोच पॉजिटिव है, सकारात्मक है और निरंतर आगे बढ़ने की हो रही है। इस रेखा पर देवगुरु बृहस्पति का तीव्र प्रभाव पड़ रहा है, गहरा प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण आपकी जो इच्छा है एक टॉप लेवल तक पहुंचने की हो रही है। लेकिन वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आप सोचने बैठ गए हैं कि आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े करेंगे, कोई जुगाड़ लगाना पड़े लगाएंगे, एन केन प्रकार जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे। और ऐसा व्यक्ति देवता के समान होता है, आदर्शवादी होता है और दयावान व्यक्ति होता है, और वो आप हैं। मस्तिष्क की रेखा थोड़ा घूम रही है और यहाँ पे जो है चंद्रमा की ओर आ रही है। ऐसा व्यक्ति क्रिएटिव रहता है, आप क्रिएटिव हैं।
चंद्रमा हमारा मन का कारक है, धर्म का क्षेत्र है, यात्राएँ यहीं से देखी जाती हैं। इस प्रकार की मस्तिष्क रेखा वाला व्यक्ति लंबी और हवाई यात्राओं का मौका ऐसे लोगों को अच्छा खासा मिलता है। लेकिन जब भी बृहस्पति साधारण होते हैं तो कहीं ना कहीं जो है, जैसे आपकी हथेली में अभी ढाई वर्षों तक साधारण अवस्था में है, तो कहीं ना कहीं चिंतातुर स्वभाव भी ये बनाता ही बनाता है। ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, जीवन की रेखा आपकी इस तरह से आ रही है और केतु पे जाती हुई दिखाई दे रही है। बहुत कम लोगों की हथेली में ऐसी जीवन रेखा होती है जो मोक्ष के कारक, मुक्ति के कारक केतु पे आके मिलती है, जीवन के उद्देश्य को बताती है। ठीक है ना। मैंने प्रैक्टिकल रूप में देखा, मैं शास्त्रों में नहीं जाऊंगा, किताबों में क्या लिखा है। अभी तक हथेली मैंने जो विश्लेषण किया है उसके बारे में बताता हूँ। कैसे देखे मैंने लोगों को, आपके ऊपर घटित होता है नहीं घटित होता है वो अलग विषय है, लेकिन मैंने देखा है ऐसे जीवन रेखा वाले व्यक्ति, इनकी जो तरक्की होती है अपने जन्म स्थान से दूर होती है। जन्म स्थान में ऐसे लोग बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं, चाहे जन्म स्थान से दूसरे शहर में हो या दूसरे देश में हो या प्रदेश में हो, ऐसे लोग ज़्यादा तरक्की कर पाते हैं। दूसरी बात, ऐसे लोग निरंतर तरक्की तो करते हैं, लेकिन इसके पीछे इनकी, इनका संघर्ष और इनके जीवन का उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा रहता है। ऐसे लोगों को देखना पड़ता है। कई बार अस्थिरता का सामना भी ऐसे लोगों को करना ही करना पड़ता है, ये इनके जीवन के साथ जुड़ा होता है। लेकिन ये लोग कर्म इस प्रकार करते हैं अपने जीवन काल में कि एक दिव्य आत्मा की तरह अंत में मोक्ष की प्राप्ति करते हैं। जीवन का जो मुख्य उद्देश्य है मुक्ति की प्राप्ति, ऐसे लोगों को मुक्ति की प्राप्ति होती है। श्री हरि के चरणों में ऐसे लोग दिव्य आत्मा की तरह जगह पाते हैं। और ये आपकी हथेली में जीवन की रेखा बता रही है। अब देखिएगा, यहां से एक रेखा निकल करके इस प्रकार से बना रही है। केतु क्षेत्र पे एक मछली का चिन्ह बन रखा है, ठीक है, केतु का जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है। ऐसा व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति होता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, धर्म के क्षेत्र में, अध्यात्म के क्षेत्र में बहुत ज्यादा रुचि लेने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। अब ये मछली का चिन्ह जो दृष्टिगोचर कर रही है, बृहस्पति को कर रही है। बृहस्पति है ज्ञान का कारक।
ऐसा व्यक्ति निरंतर अपनी नॉलेज को बढ़ाने वाला होता है, आत्मज्ञान में वृद्धि करने वाला होता है और एक समय ऐसा आता है कि ऐसे व्यक्ति को आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति हो जाती है, बाहर गुरु ढूँढने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। और यही चीज आपकी हथेली में ये मछली का चिन्ह यहाँ पे बताता हो दिखाई दे रहा है। अब देखिएगा, यहाँ पे एक रेखा जा रही है, एक रेखा ये जा रही है, ठीक। ये है आपकी व्यापार की रेखाएँ। ये व्यापार के गुणों से ओतप्रोत आपको कर रही है। जैसे जैसे ये रेखा स्पष्ट और सुंदर होती जाएँगी, वैसे वैसे आपके व्यापार में अच्छी खासी वृद्धि होती जाएगी। व्यापार का क्षेत्र जो है, साम्राज्य जो है, वो बढ़ता जाएगा। लेकिन जब व्यापार का साम्राज्य बढ़ने बैठ जाएगा, ये रेखाएँ स्पष्ट तरीके से जाने बैठ जाएँगी, तो एक चीज का ख्याल रखिएगा, डाइजेस्टिव सिस्टम का, पेट का ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये अच्छी चीज़ें तो देती हैं, लेकिन अगर व्यक्ति चाय कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पीता हो या फास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाता हो, असमय का खाना खाता हो, तो ये कहीं ना कहीं पेट की तकलीफों को भी देता है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वो तकलीफें भी बढ़ती हैं। तो क्या ध्यान रखना है, खाना समय पर हो, जो शरीर में जहर पैदा करती है ऐसा खाना कम खाया जाए, तो चीज़ें जो है व्यक्ति के अंडर में रहती हैं, नुकसान नहीं पहुंचाती है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब ये रेखा यूँ जा रही है, व्यक्ति के पास धन तो अच्छा खासा आता है, लेकिन जितना आता है उस रूप में व्यक्ति जो है उसको संचय नहीं कर पाता है। खर्चे भी ऐसे लोगों के ज़्यादा आते हैं और ज़्यादातर मामलों में खर्चे कभी-कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, हथेली में पैसा उस रूप में नहीं टिक पाता है, चाहे वो अच्छे कार्यों के लिए हो चाहे कैसे भी कार्यों के लिए हो, लेकिन ये इस प्रकार से। अब यही रेखा अगर ये रेखा यूँ आके यूँ मिल जाए तो ज़्यादातर मामले में व्यक्ति विदेश ही ज़्यादा रहता है या सेटलमेंट हो जाता है, या कहीं ना कहीं उसका काम ऐसा होता है कि विदेश का आना जाना निरंतर रहता है, और ये इसी चीज़ की ओर इशारा कर रही है। ठीक है, अब हमने रेखाएँ देख ली। ये रेखा भी हमने देख ली है कि जीवन काल के छियालीसवें वर्ष से भाग्योदय की स्थिति को ये जन्म दे रही है और निरंतर उन्नति यहाँ पे दिखाई दे रही है। मणिबंध के क्षेत्र में ये पहली रेखा है आपकी, ये रेखा है आपकी स्वास्थ्य की रेखा। आने वाले समय में निश्चित रूप से स्वास्थ्य के मामले में, आरोग्य के मामले में और तंदुरुस्ती के मामले में ठीक ठाक रहने वाला है। अब छोटी मोटी परेशानियों को नहीं कह रहा हूँ, जुकाम बुखार ये चीज़ें तो रहती हैं और पेट संबंधी परेशानियाँ आ सकती हैं, लेकिन अमूमन जो है कोई संकट में डालने वाली बीमारी नहीं दिखाई दे रही है फिलहाल।
और सेकंड रेखा मणियों से बनी हुई है, ये वो अक्षरों से, ये बहुत अच्छा है। ये है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये रेखा भाग्य रेखा से संबंध रखती है। ये भाग्य की रेखा जितनी स्पष्ट और सुंदर होती जाएगी, मणिबंध की ये रेखा आपको धन और उसके मामले में, संपत्ति के मामले में कहीं ना कहीं लकी रखेंगे। इसमें जो है कहीं ना कहीं आप जो है बहुत सुंदर रहेंगे। तीसरी रेखा अभी उदयमान स्थिति में है, पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हुई है, और ये है सुख की रेखा। लेकिन बता रही है कि आने वाले समय में आपको अपने स्वास्थ्य, अपने धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख मिलेगा। चौथी रेखा भी हल्की दिखाई दे रही है, ये रेखा है सम्राट की रेखा। कहना ही क्या फिर तो, यानी व्यक्ति जो है एक सम्राट की तरह जीवन गुजारता है, सम्राट की तरह जो है जीवन हो जाता है और कहीं ना कहीं ईश्वर की कृपा के कारण होगा। ये रेखाएँ बता रही है। अब हमने इसके बारे में बता दिया है, इनके बारे में बता दिया, इसके बारे में बता दिया है। अब चला आपका शनि ठीक है, कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ दे सकता है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर सकता है जिसके कारण हल्का तनाव की स्थिति बनी रहे। धन अगर देखा जाए ऊपर की ओर रेखाएँ हैं, किसी को धन दोगे तो थोड़ा सोच समझ कर दीजिएगा, बहुत बड़ी मात्रा में परख के व्यक्ति को धन दीजिएगा, ना नौकर तो नहीं होगा, लेकिन पैसा वापस आना थोड़ा मुश्किल हो सकता है और विशेषकर रिश्तेदारी में ये चीज़ ज़्यादा दिखाई देती, बाहर तो नहीं। अब देखिएगा, ये है आपका चंद्रमा, धीरे धीरे प्रबल हो रहा है, अभी उतना नहीं है, अभी हो सकता है कभी कभी जो है मानसिक परेशानियों को जन्म दे रहा हो या भाव कर, कर रहा हो या मन को अच्छा नहीं रख रहा हो, लेकिन आने वाले समय में मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूती दे रहा है। कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में कितनी भी समस्या हो मन मजबूत रहेगा। शरीर का हार्मोनल सिस्टम अगर चंद्रमा बहुत सुंदर रहा है तो बहुत अच्छा रहेगा। क्रिएटिविटी बढ़ेगी, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और महिलाओं का सहयोग भी जीवन में बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपके व्हाट्सएप में भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें। जिस हिसाब से करेंगे उसी हिसाब से आपको जीवन में जो है इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।